Hello everyone, welcome to electrical engineering MCQs. आज के सेशन में हम लोग कंट्रोल सिस्टम टॉपिक के ऊपर कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट MCQs को डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपके सारे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। ये सेशन आपके GATE, IES, साथ ही साथ जो भी स्टेट लेवल एग्जामिनेशन होती है जैसे जेनको, ट्रांसको, डिस्कॉम, उसके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कंट्रोल सिस्टम एक ऐसा टॉपिक है जो कि सारे एग्जामिनेशन में कंपलसरीली पूछा जाता है और इससे आपको 3 से 4 क्वेश्चन आपको 100% मिलते हैं और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। उसी को ध्यान में रखते हुए मैं आपके रिक्वेस्ट से ये सेशन आपके लिए प्रेजेंट कर रहा हूँ। इस सेशन में हम लोग MCQs के साथ में उसके डिटेल थ्योरी और एक्सप्लेनेशन भी इस सेशन में देखने वाले हैं, तो आप इस सेशन को कंप्लीट एंड तक देखिएगा विदाउट स्किप करके। तो चलिए इस सेशन को शुरू करते हैं। अगर आपने हमारे नए चैनल COACHIFY को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक करें और साथ ही साथ इस सेशन को आपको आपके फ्रेंड के साथ में भी शेयर करें। अगर आपको PDF चाहिए होगा इस सेशन का तो आपको हमारे Telegram channel COACHIFY underscore official और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग MCQs को भी जाके ज्वाइन करना है। आपको सारी PDF एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगे। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। बट बिफोर we begin आपको बताना चाहता हूँ कि हमने इंस्टाग्राम और फेसबुक पे हमारे पेजेस लॉन्च किए। आप यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीनशॉट, हमने इस तरीके से आपको जो पोस्ट है यहाँ पे मैं आपको स्क्रीनशॉट में दिखा रहा हूँ। आपको जो भी एग्जामिनेशन पे स्पेशली बनाए हुए जो सेशंस रहते हैं आपको वहाँ पे हमको आप पोस्ट करके हम आपको बताते हैं। साथ ही साथ आपके छोटे छोटे जो प्रिपरेशन के टॉपिक्स रहते हैं जैसे important folk dances, capitals and currencies and others, वो आपको अपार्ट फ्रॉम the study आपको वहाँ पे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे मिल जाएंगे। तो आप प्लीज़ जाके ज्वाइन करिएगा और साथ ही साथ आपको इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग MCQs को भी फेसबुक पे और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है, ठीक है। यहाँ पे भी आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग से हमने पोस्ट वहाँ पे अपलोड किया है। तो चलिए इस सेशन को शुरू करते हैं विदाउट एनी फर्दर ड्यू। देखते हैं सबसे पहला question. ध्यान से हम लोग इस सेशन को देखते हैं, हम आपके सारे डाउट्स मैं क्लियर कर दूंगा। अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना, ओके। देखिए सबसे पहले हम लोग question देखते हैं, what is the most commonly used input signal in a control system is R. Okay, सबसे ज़्यादा हम लोग इनपुट सिग्नल कॉमनली कौन सा यूज़ करते हैं इन ऑप्शन में से, स्टेप फंक्शन, रैंप या फिर वेलोसिटी फंक्शन या फिर एक्सेलरेटिंग फंक्शन। तो आपको ध्यान में रखना होगा हम लोग सबसे ज़्यादा स्टेप फंक्शन यूज़ करते हैं कंट्रोल सिस्टम में। तो कंट्रोल सिस्टम में स्टेप फंक्शन का मीनिंग क्या है, देखिए अगर आपके पास एक टाइम है, ठीक है, स्टेप फंक्शन मीन्स जिसमें सडन चेंज होता है, ठीक है। यहाँ पे मान लो आपकी वोल्टेज क्वांटिटी या फिर करंट है, आप एक फंक्शन प्रोवाइड कर रहे हो एक सिस्टम को, ठीक है, ताकि आप इसका बिहेवियर चेंज कर सकते हैं। इसमें कोई भी रह सकता है, मान लो ये ब्लैक बॉक्स है, ठीक है, इसमें जो भी परफॉर्म होंगे फंक्शंस आप इसमें वेरियस इनपुट देख सकते हैं, जैसे स्टेप फंक्शन हो गया, रैम्प फंक्शन हो गया, वेरियस अदर फंक्शंस मैं जो कि मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा मोस्ट कॉमनली हम लोग यूज करते हैं स्टेप फंक्शन, ओके, ध्यान में रखिएगा। Option A will be correct answer in this case. The next question is which of the following system has the maximum peak overshoot due to a unit step input. मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में सारी चीज़ें आपको डिस्कस करने वाला हूँ, तो मैं फिर भी मैं यहाँ पे बता दूँ मैक्सिमम पीक ओवरशूट क्या होता है। अगर आपके पास एक सिग्नल है, ठीक है, अनडैम्प्ड सिग्नल, यहाँ पे अगर आप वन एक कोई भी इनपुट क्वांटिटी देते हो विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, अगर वो सिस्टम डैम्प्ड नहीं है तो वो कुछ इस तरीके से ऑसिलेट करेगा। इसी को हम लोग कहते हैं अनडैम्प्ड सिस्टम।
ओके, क्योंकि यहाँ पे डैम्पिंग नहीं है, नेचुरल ऑसिलेशन ओमेगा एन पे हम ये लोग, ये जो सिग्नल है ये मूव हो रहा है। ओके, ये हो गया अनडैम्प्ड सिस्टम, ठीक है। बट इन दिस केस यहाँ पे हमको डैम्पिंग प्रोवाइड करने के लिए हमने तो दिया कुछ इस तरीके से सिग्नल, स्टेप फंक्शन दिया था, बट हमें कुछ इस तरीके से मिल रहा है, ठीक है। बट अभी हम लोगों को इसको डैम्प करने के लिए कुछ एक फैक्टर की जरूरत रहती है, उसको हम लोग कहते हैं जीटा, ठीक है। ग्रीक अल्फाबेट में हम इसको जीटा कहते हैं। ये होता है डैम्पिंग रेशियो, ठीक है। और ये जो डैम्पिंग रेशियो रहता है ये रहता है inversely proportional to the maximum peak overshoot. MP is inversely proportional to the zeta, okay, zeta करके इसको ध्यान में रखो, ओके। तो हम लोगों को पता है जिसका जीटा कम रहेगा that means maximum peak overshoot रहेगा, उसमें सबसे ज़्यादा ऑसिलेशंस रहेंगे, ओके। तो इस ये जो हमारे पास यहाँ पे ट्रांसफर फंक्शन गिवन है, जो भी सिस्टम में है हमारे पास गिवन, ये क्या हो गया, ये नथिंग बट अ सिस्टम है। एक कोई भी हमारे पास सिस्टम है कंट्रोल सिस्टम, इसके जो भी इनपुट, इसका जो भी फंक्शनिंग प्रोवाइड फंक्शन हो रहा है कोई भी, जैसे मान लो यहाँ पे इनपुट दिया आपने और कुछ हमें आउटपुट पे मिल रहा है, ठीक है। तो ये इक्वेशन ये हो गया, ये सिस्टम है दैट मीन्स, ठीक है। तो ये इक्वेशन में हमें आप देख सकते हो कि यहाँ पे सबसे जीटा की वैल्यू जो लेस है यहाँ पे फाइव एस में, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम लोग अगर कंपेयर करते हैं नॉर्मल सिस्टम को जनरल सेकंड ऑर्डर सिस्टम के साथ में, ठीक है, ये सेकंड ऑर्डर सिस्टम है, यहाँ पे एस का पावर टू आप देख सकते हो, ठीक है। तो आप इस इक्वेशन को लेके चलते हो, हालांकि इसका ये करेक्ट आंसर यही है। देखिए हमारे पास क्या रहता है, एक transfer function G of S is equals to क्या रहता है, C of S upon R of S, ठीक है। ये कंट्रोल सिस्टम में मैंने आपको बता दिया, ये हो गया हमारे पास आउटपुट, दैट मीन्स इनपुट हो गया सी ऑफ एस और हमारे पास आउटपुट हो गया आर ऑफ एस, ठीक है। ये हो गया ट्रांसफर फंक्शन का। इसका इक्वेशन रहता है omega N square, omega N square क्या है, नेचुरल अनडैम्प्ड फ्रीक्वेंसी है, upon S square plus twice zeta omega N S plus omega N square, okay. और इसको अगर हम लोग ये इक्वेशन को इसके साथ कंपेयर करते हैं, देखिए मैं आपको उसका कलर चेंज करके बताता हूँ सो that आपको समझ में आए। इस इक्वेशन को हम लोग इसके साथ कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे ओमेगा का वैल्यू आप देख सकते हो, यहाँ पे omega square will be hundred, omega N square, तो ओमेगा का वैल्यू कितना हो जाएगा, ओमेगा एन का टेन, करेक्ट। ये बात हमारे पास हमारे पास आ गई। और यहाँ पे इस फैक्टर का वैल्यू अगर आप कंपेयर करते हैं, twice of zeta omega N S is equals to five S, ठीक है। आप, आपको मैंने बताया था जीटा क्या होता है, ये डैम्पिंग रेशियो होता है। जितना डैम्पिंग रेशियो ज़्यादा रहेगा उतना मैक्सिमम पीक ओवरशूट कम रहेगा, मैक्सिमम ऑसिलेशंस कम रहेंगे। मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में इमीडिएटली बताने वाला हूँ, देखिए स्किप मत करिएगा। अगर आप ये सेशन स्किप करते तो कोई मतलब नहीं रहेगा आपको सेशन देखने के लिए, क्योंकि ये क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा स्पेशली क्यूरेटेड सेशंस है, क्वेश्चंस है, और आपको ये एग्जामिनेशन में हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आपको ऐसे के ऐसे आपको पूछने के मिलेंगे, ठीक है।
तो अभी हम यहाँ पे देखते हैं, इसको कंपेयर करते हैं, twice of zeta omega N S is equals to five S. Okay, तो एस से एस कैंसिल हो गया, तो हमारे पास ओमेगा का वैल्यू है टेन, तो जीटा हो जाएगा हमारे पास फाइव अपॉन ये टू यहाँ पे डिनोमिनेटर में आ जाएगा, टू इंटू ओमेगा एन का वैल्यू कितना है हमारे पास टेन है, करेक्ट। तो जीटा का वैल्यू आ जाएगा हमारे पास पॉइंट टू फाइव। ओके, ये हो गया हमारा डैम्पिंग रेशियो। दैट मीन्स ये जीटा हमारे पास लेस है इस कंडीशन में, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे पंद्रह है, दस है, अगर आप उसको कंसिडर भी करते हो तो ये जो सबसे लीस्ट वैल्यू इसी की है। ओके, तो आप देख सकते हो जो जीटा अगर हमारा लेस रहेगा तो हमारे पास मैक्सिमम पीक ओवरशूट ज़्यादा रहेगा, ठीक है। मैक्सिमम पीक ऑसिलेशन हमारे पास ज़्यादा है क्योंकि ये maximum peak is inversely proportional to zeta, ये मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आई होप आपको समझ में आया होगा, ठीक है। देखिए आप सेशन देखते चलेगा, आपको सारे डाउट्स अब मैं आपको क्लियर करते जाऊंगा। बट आपको पता है जनरली जो एमपी रहता है मैक्सिमम पीक ओवरशूट, ये एक परसेंटेज के फॉर्म में गिवन रहता है, इसका भी एक फॉर्मूला है, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। Hundred into e raised to power minus zeta pi upon under root of one minus zeta square. Okay, ये इसका फॉर्मूला है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अगर आपको एग्जामिनेशन में ऐसा फॉर्मूला भी पूछता है तो आपको ये फॉर्मूला यहाँ पे ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आई होप आपको ये समझ में आया होगा काफ़ी अच्छे से। अभी हम यहाँ पे देखते हैं कि अभी हमने जो भी डिस्कस किया था ये सारी चीज़ें क्या है, ये पीक ओवरशूट और ये क्या है। देखिए अभी हमने स्टेप सिग्नल का जो ये था ये नॉर्मल हमारा रिस्पॉन्स था स्टेप सिस्टम का, यहाँ पे आप देख सकते हो ये लाइन, ठीक है। ये हमारा अगर हम नॉर्मली स्टेप इनपुट देते हैं तो हमारा कुछ इस तरीके से ग्राफ आना चाहिए था, करेक्ट। बट हमारा आया कैसा, इस तरीके से ये ऑसिलेशंस आए हमारे पास, ठीक है। देखिए हमारे पास ऐसा ऑसिलेट हुआ, फिर ये डैम्प होते होते गया, ठीक है। अब ये डैम्प क्यों हो रहा है, एक ऐसा स्टेबल हो जाएगा एक लिमिट के बाद में, करेक्ट, ऐसा ये स्टेबल हो जाएगा, ओके। बट इनिशियली कुछ टाइम तक ये तो ऐसा स्टेबल नहीं है, ये ऑसिलेट हो रहा है, यही इसी को हम लोग कहते हैं maximum peak overshoot, correct. I hope आपको ये समझ में आएगा। ये जो डेविएट हो रहा है from the actual signal quantity to the peak overshoot, इसी को हम लोग कहते हैं मैक्सिमम पीक ओवरशूट। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्टैंडर्ड हमारा वन था, बट यहाँ पे ग्राफ पहले ऊपर गया देन नीचे आया, ठीक है, देन ये स्टेबल होता गया। ये क्या है हमारा सेटलिंग टाइम। मैं सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ, उसका उसकी आप कोई चिंता ना करें। ये हमारा हो गया डिले टाइम, राइज टाइम हो गया हमारा पीक टाइम, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम लोग देखने वाले हैं, ओके। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Okay, we have a third question as a the largest step, the largest error between reference input and output during the transient period period is called. अभी मैंने आपको बताया था, देखिए यूपीएससी आईएएस प्रीलिम्स 2017 का क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से आपको सारे स्टेट लेवल के जो भी असिस्टेंट इंजीनियरिंग के एग्जामिनेशन रहती है उसमें ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, इसलिए आपको उसको ध्यान में रखना है। Largest error between the reference input and output during the transient period is called as a Peak overshoot. Option C will be correct answer in this case. Okay, और पीक ओवरशूट का मैंने अभी आपको फॉर्मूला बताया था, एमपी, जिसको हम लोग परसेंटेज में कंसिडर करते हैं, क्या होगा, hundred into e raise to power minus zeta pi upon one upon by one minus zeta square, correct. ये हो गया इसका मैक्सिमम पीक ओवरशूट का हमारा फॉर्मूला, ठीक है। तो largest error between the reference input and output during transient period is called as a peak overshoot, जिसको हम लोग कहते हैं एमपी। मैंने अभी दिखाया था, देखिए ये हो गया एमपी, पीक ओवरशूट, ठीक है। रेफरेंस में और आउटपुट में जो भी डिफरेंस आया इसी को हम लोग कहते हैं पीक ओवरशूट। ओके, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हियर. ओके, अगर आपको सेशन पसंद आ रहा होगा तो इस सेशन को लाइक करें। अगर आपने Electrical Engineering MCQs को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब भी करिएगा और इस सेशन को आपके फ्रेंड के साथ में भी शेयर करें। अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको पता है काफ़ी ज़्यादा ध्यान से आपको कमेंट को रिप्लाई करता हूँ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the open loop transfer function for the system whose characteristic equation is f of s equals to s cube 3s square plus k plus 2s plus 5k। UPSC IAS prelims 2017 का भी ये सेम क्वेश्चन है, ठीक है। अभी हमारे पास ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन हमें निकालना है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग इसका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकाल लेते हैं। कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन कैसे होगा, one plus G of S into H of S. ये एच ऑफ एस क्या होता है, ये फीडबैक होता है। ओके, इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, S cube plus three, sorry one plus G of S into H of S is equals to, वहाँ पे वो एरर आ गया था, S cube plus three S square plus K plus two S plus five K. अब इसको सिंप्लीफाई करना है आपको इसको, S cube plus three S square plus K S plus twice S plus five K. Okay, या फिर आप इसको नहीं भी करते हो तो आप सिंपली इसको डिवाइड कर दो, या फिर आप इसको कुछ इस तरीके से अरेंज कर सकते हो, S cube plus three S square plus five K plus K into S plus five, correct. अभी हम लोग इसको S cube plus three S square plus five K से हम लोग डिवाइड कर देते हैं, सो that हमारे पास क्या आ जाएगा, one plus G of S into H of S is equals to S square plus three S square plus twice S plus K S plus five upon, हम इसको डिवाइड कर रहे हैं, S cube plus three S square plus two S, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये एक कॉमन हमारे पास टर्म मिल गया, ठीक है। तो इसका वैल्यू आ जाएगा, मैं इसको कलर चेंज कर देता हूँ सो that आपको समझ में आए, वन, ठीक है, ये एक डिवाइड हो जाएगा, प्लस हमारे पास क्या आ जाएगा, K up S plus five upon S into, ये इसके फैक्टर्स हो जाएंगे S plus one S plus two, correct, is equals to zero. तो हमें क्या पूछा है यहाँ पे, ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन। तो ये जो होता है G of S into H of S, इसी को हम लोग कहते हैं ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन। तो ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन हमारे पास कितना आ गया, ठीक है, ये आ गया हमारे पास, ठीक है, करेक्ट। तो ये कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन है C, correct, K into S plus five upon S plus S into S plus one bracket S plus two, ये हमारे पास ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन आ गया, ठीक है। काफी सिंपल सा क्वेश्चन था। यहाँ पे मैं आपको ये भी बात बताना तो ये बताना चाहता हूँ, ये क्या होता है, जी ऑफ एस, ये होता है ट्रांसफर फंक्शन, ठीक है, और ये जो एच ऑफ एस होता है इसको हम लोग कहते हैं transfer function of feedback element, transfer function of feedback element, correct. तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, An open loop transfer function of a unity feedback system is given by g of s is equals to 1 upon s s plus 2 square. The closed loop transfer function will have a poles at. UPSC prelims 2013 का एक क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको आंसर पहले इसमें रिवील हो गया, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। हमारे पास जो poles of the transfer function है वो हम लोग कैसे गिवन करें, कैसे हमें मिलेगा, ठीक है, फंक्शन से, ट्रांसफर फंक्शन से मिलेगा s square plus twice of omega n s plus omega n square is equals to zero, okay. तो हमारे पास जो भी पोल्स है ट्रांसफर फंक्शन के वो कुछ इस फॉर्मूले से फॉर्मूले से निकलते हैं, s is equals to minus zeta omega n plus minus omega n omega n minus one, okay. ये हमारे पास इसका इक्वेशन है, ठीक है। तो हमारे पास इसका जो ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन है तो वो क्या है हमारे पास, g of s is equals to one upon s plus two whole square, correct. तो हमारे पास इसका क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन क्या आ जाएगा, हमारे पास यूनिटी फीडबैक है, that means H of S की वैल्यू हो जाएगी वन, करेक्ट, ये आपको ध्यान में रखना है। तो हमारे पास जो क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन हो जाएगा वो कुछ इस तरीके से, जी ऑफ एस यहाँ पे लिख देता हूँ, G of S upon one plus G of S into H of S is equals to G of S हो गया हमारा ये complete value one upon s plus two whole square upon one plus one upon s plus two whole square into one. Unity feedback system के लिए एच ऑफ एस का वैल्यू था हमारा वन, ओके। तो हम इसको फर्दर सॉल्व करते हैं तो काफ़ी सिंपल है।
हमारे पास इसका सोल्यूशन करने के बाद ये जो वैल्यूज़ है ये कैंसिल हो जाएगी और इसको हम यहाँ पे इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास इसका वैल्यू आ जाएगा one upon S square plus four S plus five. Okay, ये हमारे पास एक फाइनल इसका वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। तो जो क्लोज लूप पोल्स है उसके जो रूट्स रहेंगे वो इसके हमको रूट्स निकालने पड़ेंगे। ये हमारे पास अभी फाइनल इक्वेशन है S square plus four S plus five, ठीक है। तो इसके जो पोल्स रहेंगे वो रहेंगे minus two plus J one and minus two minus two minus J one, correct. तो option C will be correct answer in this case. देखिए हमने क्या किया, हमारे पास एक यूनिटी फीडबैक सिस्टम था, इसका जो एच ऑफ एस का वैल्यू हो गया वो हो गया वन, जी ऑफ एस है ये जो कि हमारा ट्रांसफर फंक्शन है, ठीक है। और हमारे पास क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन हमें निकालना था। हमने क्या किया, G of S upon one plus G of S into H of S, H of S का वैल्यू यहाँ पे वन रख दिया, ये सारी वैल्यूज इसमें सब्सटीट्यूट किया तो ये हमारे पास एक इक्वेशन आ गया। इससे हमने रूट्स निकाल लिए जो पोल्स के, ठीक है। तो इसी का इसी से रिलेटेड हमारा करेक्ट आंसर आ गया ऑप्शन सी। I hope आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको नहीं भी समझ में आता है तो कोई चिंता नहीं, मैं आपको जो अगर इसका नेक्स्ट पार्ट अगर आप अपलोड कर देता हूँ तो ये सारी चीज़ें मैं आपको क्लियर करा दूंगा, ठीक है। अगर आपको मेरा पढ़ाना पसंद आना हो तो यहाँ पे आई बटन पे मैं आपको पोल देता हूँ, उस पर आप क्लिक करिएगा। अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो ठीक है, वहाँ पे आप पोल कर सकते हो कि पढ़ाना समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, या फिर स्पीड कम ज़्यादा हो रही है, ये सारी चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बता सकते हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट question देखते हैं अभी हम। The transfer function of a low pass RC network is, UPSC IAS prelim 2014 का question है, काफ़ी इंपॉर्टेंट question है। ट्रांसफर फंक्शन पूछा है लो पास आरसी नेटवर्क का। Okay, RC network that means एक रेजिस्टेंस होगा हमारे पास, एक कैपेसिटर हो गया, तो ये हो गया हमारा आरसी नेटवर्क। यहाँ पे हो गया हमारा आउटपुट, ये हो गया हमारा इनपुट, करेक्ट। ये रेजिस्टेंस है और आपको पता है कैपेसिटर को हम लोग थे वन बाय सी एस, ठीक है। ये वी इनपुट हो गया, यहाँ पर हमारा क्या हो गया वी आउटपुट हो गया, ठीक है। तो जो ट्रांसफर फंक्शन का रहेगा, इसका ट्रांसफर फंक्शन रहेगा लो पास आरसी नेटवर्क का, वो रहेगा V out which will be equals to one upon C by output यहाँ पे इस टर्मिनल पे मिल रहा है मुझे, करेक्ट। तो one by C S upon one plus जो बार sorry R plus one upon C S, ठीक है। तो सिंपल है, one upon R C S plus one, ठीक है, one upon R C S plus one, ठीक है। तो हमारे पास इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। काफ़ी सिंपल है, ट्रांसफर फंक्शन हमें निकालना था, ठीक है। इस तरीके से question आपको देखने को मिलता है, यूपीएससी आईएएस के question पूछा गया। और ये क्वेश्चन आपको मैंने काफ़ी ज़्यादा इसका एनालिसिस किया है, आपकी जो स्टेट लेवल के एग्जामिनेशन है इसी तरीके से ये कंट्रोल सिस्टम पे क्वेश्चंस आपको पूछते हैं, ठीक है। काफ़ी बेसिक से क्वेश्चंस रहते हैं।
नेक्स्ट question है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट question है, ठीक है। इस तरीके से आपको GATE में भी question मैंने दो तीन ईयर्स में भी देखा ये question पूछा गया है, ठीक है। हालांकि बेसिक है बट आपको एक डायग्राम में बता दूंगा, उसके साथ में आपको इससे रिलेटेड जो भी question पूछा जाता है वो आपको समझ में आ जाएगा। ओके, question कुछ इस तरीके से, integrating the step function will result in dash function. अगर हम लोग स्टेप फंक्शन को इंटीग्रेट करते हैं तो हमारे पास कौन सा फंक्शन मिलेगा, ठीक है। तो अगर हम लोग इंटीग्रेट करते हैं स्टेप फंक्शन को तो हमारे पास मिलेगा रैम्प फंक्शन। देखिए इसका एक टेक्निक है, आपको कैसे ध्यान में रखना होगा, ठीक है, इस तरीके से ध्यान में रखना। फर्स्ट है इम्पल्स, सेकंड आपको स्टेप, थर्ड है रैम्प, फोर्थ है पैराबोलिक, करेक्ट। आपको ये सीक्वेंस <coughs> सॉरी ये आपको सीक्वेंस ध्यान में रखना होगा, ठीक है। ये हो गया इम्पल्स सिग्नल। देखिए अब मैं आपको फ्लो बताता हूँ। अगर इम्पल्स सिग्नल को हम लोग यहाँ पे इंटीग्रेट करते हैं तो हमारे पास मिलता है स्टेप सिग्नल। स्टेप सिग्नल को अगर हम लोग यहाँ पे इंटीग्रेट करते हैं तो हमारे पास मिलता है रैम्प सिग्नल। रैम्प सिग्नल को अगर हम लोग इंटीग्रेट करते हैं तो हमारे पास मिलता है पैराबोलिक सिग्नल। इसी तरह से हम लोग उल्टा कर जाते हैं, ठीक है। अगर पैराबोलिक सिग्नल को हम लोग डेरिवेट करते हैं तो हमारे पास रैम्प सिग्नल मिलता है। रैम्प सिग्नल को अगर हम लोग डेरिवेट करते हैं तो हमें स्टेप सिग्नल मिलता है। स्टेप सिग्नल को हम लोग अगर डेरिवेट करते हैं तो हमें इम्पल्स सिग्नल मिलता है। ध्यान में रखिएगा इस तरीके से integrating the step function will result in dash function. अगर हम लोग स्टेप फंक्शन को इंटीग्रेट करते हैं तो हमारे पास रैम्प फंक्शन मिलता है, ठीक है। मैं इससे रिडंडेंट question आपके सामने इसलिए प्रेजेंट नहीं करूँगा, सेम question रिपीटेटिव करने में कोई मतलब नहीं है। आप ये चार्ट को ध्यान में रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको इस इसमें ये चार्ट से एक ना एक question आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा, ये मेरा मैं ये मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट question की तरफ। देखिए सेम question मैंने डेरिवेटिव फॉर्म में पूछ लिया। यहाँ पे derivative of the step function will result in, मैंने अभी आपको बताया था, ध्यान में रखिएगा। अगर नहीं भी ध्यान में उतना चार्ट आता है तो आप इस तरीके से फ्लो याद रखिएगा, I S R P, ये आप लाइन याद रखिएगा सीक्वेंस सीक्वेंस के साथ में, ठीक है। तो इसमें आप कैसे याद रखोगे, ये हो गया इम्पल्स, स्टेप, रैम्प, पैराबोलिक। तो अगर आप लेफ्ट टू राइट जाते हो तो इंटीग्रेट करना, अगर राइट टू लेफ्ट आते हो तो आप डेरिवेट करना, ठीक है। सिंपल है, ध्यान में रखिएगा, ये याद रख लेना I S R P. मैं आपको छोटी छोटी टेक्निक्स बताता हूँ सो that आपको एग्जामिनेशन में सारी चीज़ें ध्यान में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, I S R P. अगर आपको क्या पूछा है derivative of a step function, या अगर हमारा डेरिवेटिव, इसको हम लोग डेरिवेट करने के लिए राइट टू लेफ्ट आते हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग डेरिवेट करते हैं स्टेप फंक्शन का तो हमारे पास क्या मिलेगा, impulse function, correct, option A रहेगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। देखिए इस यहाँ पे भी मैंने फ्लो चार्ट में आपको एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। Impulse to step integrate, step to integrate किया रैम्प आया, रैम्प को इंटीग्रेट किया पैराबोलिक मिला, इसको डेरिवेट किया पैराबोलिक को तो हमें रैम्प मिला, इसको डेरिवेट किया तो हमें स्टेप मिला, इसको डेरिवेट किया तो हमें इम्पल्स सिग्नल मिला, ठीक है। I S R P, I S R P, ये आप सीक्वेंस ध्यान में रखिएगा, आपको काफ़ी ज़्यादा इससे बेनिफिट होगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट question की तरफ।
यहाँ पे मैं आपको कुछ स्टैंडर्ड टेस्ट सिग्नल मैंने अभी पहले भी क्वेश्चन में आपको बताया था कि हम ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने वाले। अभी हमने क्वेश्चन ये मैंने पहले इसलिए नहीं लाया कि आपको एक कुछ अवेयरनेस आ जाए क्वेश्चन में किस तरीके से फंक्शन पूछ जाता है, इसलिए मैं आपको अभी आपको ये सारी चीज़ें क्लैरिफाई हो जाएगी। देखिए चार तरीके से सिग्नल्स रहते हैं, ठीक है। सबसे पहला है हमारा step input. What is step input? It signifies a sudden change. The step signal imitate the sudden change characteristics of a actual input signal. देखिए यहाँ पे आप ग्राफ में देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हो, सडन चेंज हुआ, ठीक है, जीरो टू ए, ठीक है, एट टाइम जीरो, ठीक है, यहाँ पे टाइम चल जा रहा है और एट अ टाइम जीरो एक सडन चेंज हुआ जीरो टू ए। ये ये ए जो वैल्यू है ये हम यहाँ पे कोई भी लिख सकते हैं वैल्यू आर्बिट्री या फिर वन टू फोर फाइव जो भी हमारे पास इनपुट रहेगा उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये हो गया सडन चेंज, तो इसको हम लोग कहते हैं स्टेप इनपुट, ठीक है। तो इसमें जो यू ऑफ टी अगर लैपलास ट्रांसफॉर्म भी हम अगर निकालते हैं तो इसका क्या रहेगा, A zero t greater than equals to zero और टी लेस देन जीरो। तो इसका जो लैपलास ट्रांसफॉर्म आएगा ये भी ध्यान में रखना होगा, ये भी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन के फॉर्म में पूछा जाता है, ठीक है। मैं आपको लगे तो अगर आपको इसका टेस्ट सीरीज चाहिए या फिर टेस्ट क्वेश्चन चाहिए तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको PDF में TELEGRAM CHANNEL पे इसका टेस्ट क्वेश्चन आपको अपलोड कर दूंगा। अगर आपको लैपलास ट्रांसफॉर्म पूछते हैं तो क्या रहेगा, ए बाय एस, ठीक है। Laplace transform of step input is what, A by S. A क्या हो गया, ये कोई भी वैल्यू होगी। अगर आपको सिंपल स्टेप इनपुट पूछे तो ध्यान में रखना one by S, Laplace transform of step input will be equals to one by S. ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यू तरीके से भी क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। अभी हम लोग देखते हैं नेक्स्ट टेस्ट सिग्नल। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, हमारे पास है इम्पल्स इनपुट, ठीक है। तो इम्पल्स इनपुट में क्या होता है, it signifies a momentary shock. The impulse signal imitate the sudden shock characteristics of a actual input signal, ठीक है। एक सडन शॉक हो रहा है, ये कुछ वेव आगे नहीं जा रही, एक जस्ट पीक उन्होंने दे दिया, ठीक है, इम्पल्स आया यहाँ पे, ठीक है, आप देख सकते हो it is just a impulse, okay. At t is equals to zero, time zero पे एक जस्ट इम्पल्स आया, ठीक है। तो that means u of t del t, ये डेल टी इसका इम्पल्स फंक्शन का इम्पल्स इनपुट का एक स्टैंडर्ड नोटेशन है। तो हमारे पास इसका लैपलास ट्रांसफॉर्म क्या आ जाएगा, ए, जो भी वैल्यू है वैल्यू आता है तो उसका वो वैल्यू आ जाएगा, यहाँ पे ए आता है तो ए, बी आता है तो बी, या फिर अगर आपकी इसकी वैल्यू है फाइव तो सिंपल इसका वैल्यू आ जाएगा फाइव, ठीक है, या फिर वन, ओके। ये हो गया हमारे पास इम्पल्स इनपुट। अभी हमारे पास थर्ड इनपुट कौन सा रहता है, वो रहता है हमारे पास ramp input, correct. It signifies a constant velocity, एक कांस्टेंट वेलोसिटी सिग्निफाई करता है। इसमें भी आपको एक क्वेश्चन मैंने देखा था, ठीक है, ये स्टेटमेंट को बताया था, the which input signifies a constant velocity, उसमें ऑप्शन थे ramp input, step input, impulse input, parabolic input. तो ये भी बात आपको ध्यान में रखना होगा, इम्पल्स रैंप इनपुट आता है तो it signifies a constant velocity. मैं मार्क करके चल रहा हूँ आपको काफ़ी ज़्यादा, अगर आपको सेशन स्किप करोगे तो आपको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ तो प्लीज़ आप सेशन स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि कंट्रोल सिस्टम एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और तीन से चार क्वेश्चन आपको हर एक एग्जामिनेशन में देखने को मिलते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी डिटेल में चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। और किस तरीके से क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में पूछते हैं ये भी सारी चीज़ें मैं बताता हूँ। This is what electrical engineering MCQ channel is about, okay. जो आपको एग्जामिनेशन में इंपॉर्टेंट है वो सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक है। रैंप इनपुट में हमारे पास कांस्टेंट वेलोसिटी रहता है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। The ramp signal imitate the constant velocity characteristics of a actual input signal. अभी हम इसमें एक सिग्नल देखते हैं, ठीक है। ये हमारे पास टी टू एक कांस्टेंट वेलोसिटी में इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं रैंप इनपुट। अगर इसका लैपलास लैपलास ट्रांसफॉर्म आपको पूछा जाए तो U of S is equals to A by S square होगा या फिर या फिर एस स्क्वायर। ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। इसके पहले अभी हमने क्या देखा, मैं आपको रिकॉल कर रहा था, इम्पल्स इनपुट में डायरेक्टली वन है, ए का वैल्यू अगर आप वन सिग्नल है तो सिंपल वन मिलता है। स्टेप इनपुट है तो हमारे पास वन बाय एस हमें मिलता है, ओके। और अभी हमारे पास रैंप इनपुट है तो हमारे पास वन बाय एस स्क्वायर ये हमारे पास इसका लैपलास ट्रांसफॉर्म मिलता है और it is a constant velocity signal, that means ramp input. और ये भी बात आपको सोचनी होगी कि ये टेस्ट सिग्नल क्यों हम लोग यूज़ करते हैं। देखिए मैं इसका एक एक्सप्लेनेशन बता देता हूँ। बीइंग एन इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, अगर आपको इंटरव्यू में भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपको इस, इस तरीके से आंसर करना है। What is a control system? अगर आप एक सिस्टम है, इसको हम लोग कह सकते हैं black box. Black box that means हमें नहीं पता इसमें कौन सा सिस्टम हो रहा है, कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, नहीं हो रहा है इसमें, बट हमारे पास एक इनपुट है और हमारे पास कुछ आउटपुट है। हम इस सिस्टम का अगर रिस्पॉन्स देखते हैं, ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स या फिर कुछ अगर वेरियस रिस्पॉन्स अगर आपको देखने पड़ेंगे तो हमें कुछ इनपुट देने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे पैराबोलिक इनपुट हो गया, वेरियस अगर आपको इनपुट देखो तभी जाके आप उसके एनालाइज कर पाओगे कि इसमें ये कैसा बिहेव करता है वेरियस इनपुट में। इसीलिए हम लोग various standard test signal use करते हैं, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आएगा। अभी लास्ट एंड लास्ट हमारे पास इनपुट जो है वो है हमारा पैराबोलिक इनपुट। अब इसमें देख सकते हैं it is like a parabola, okay. It signifies a constant acceleration. देखिए मैंने अभी आपको बताया था, अगर एग्जामिनेशन में ऐसा क्वेश्चन पूछा है विच टेस्ट सिग्नल सिंप्लीफाइज द या फिर which signal which test signal describes the constant acceleration, तो आपको ध्यान में रखना होगा parabolic input signifies the constant acceleration, okay. The parabolic test signal emitted imitate the constant acceleration characteristics of a actual input signal. और अगर इसका लैपलास ट्रांसफॉर्म आपको पूछा जाए तो वो होगा a by one by S cube. Parabolic input का वन बाय एस क्यूब रहता है। ये दो चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपको इस सेशन समझ में नहीं है तो प्लीज़ एक बार रिपीट करके देखिएगा, क्योंकि जो भी जब भी आपकी एग्जामिनेशन आते हैं, मैं आई होप कि लॉकडाउन जल्दी खत्म हो जाएगा और ये कोविड नाइन्टीन का पैंडमिक है ये जल्दी ओवर हो जाएगा और आपके इंस्टेंटली जो भी नोटिफिकेशंस थे, पेंडिंग नोटिफिकेशंस, वो आपके आ जाएगी और आपको उसी पेस में आपको स्टडीज़ को शुरू रखना है, ठीक है। अगर आपको नहीं समझ में आता तो प्लीज़ इसको रिपीट में देखिए, अगर आपको इसका नेक्स्ट सेशन चाहिए या फिर इससे रिलेटेड और भी कुछ टर्म टर्मिनोलॉजी से जो हमें डिस्कस करना चाहिए, या फिर जो भी सवाल सुझाव सजेशंस होंगे तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, उसी से हम कनेक्ट कर पाएंगे और आपको जो भी रिक्वायर्ड सेशन है मैं आपको प्रोवाइड कर सकूँगा। ठीक है, तो आप इसका दो चीज़ें ध्यान में रखिएगा। Parabolic signal, it signifies the constant acceleration and इसका जो लैप्लास ट्रांसफॉर्म वो रहेगा वो रहेगा वन बाय एस क्यूब। यहाँ पे ए है, दैट मीन्स यहाँ पे एक कुछ वैल्यू प्रोवाइड है इसलिए ए बाय एस क्यूब आया। ठीक है, इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, वन बाय एस क्यूब। ठीक है, तो चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट question की तरफ में। question नंबर नाइन, ये भी यूपीएससी आईएएस प्रीलिम्स 2012 का question है, काफ़ी इंपॉर्टेंट question है। इस तरीके से ये जो question है यूपीएससी के आपको मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, बट क्योंकि ये क्वेश्चंस मैंने काफ़ी ज़्यादा जेनकोस ट्रांसकोस में देखे हैं, ये क्वेश्चंस पूछे गए क्वेश्चंस है, इसलिए हम लोग इसी से रिलेटेड जो थ्योरी है जिससे आपको फ़ायदा हो सके वो भी वही हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, question हमें क्या बोलता है, unity feedback control system has a G of S equals to, G of S क्या होता है, transfer function is equals to K upon S square plus in bracket one plus T S, the order and the type of the closed loop system will be. यहाँ पे order and type of close loop system ये पूछा था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट question है, आपको इस तरीके से question पूछा जाता है। ये सिंपल ट्रांसफर फंक्शन दिया रहता है, ठीक है, और आपको इसका ऑर्डर और टाइप पूछा जाता है। देखिए, सबसे पहले मैं बताता हूँ ऑर्डर ऑफ अ सिस्टम क्या होता है। It is the highest power of S in the denominator. What is order of a system, यहाँ पे लिख देता हूँ, order of the system is highest power of S in denominator of closed loop transfer function. <clears throat> Correct. Order of the system क्या है, हाईएस्ट हाईएस्ट पावर है, यहाँ पे पावर चाहिए था, highest power of S in the denominator of the closed loop transfer function. ठीक है, अभी हम लोग यहाँ पर सिर्फ हमारे पास ट्रांसफर फंक्शन है, हमारे पास क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन नहीं है। ओके, यूनिटी फीडबैक गिवन है हमारे पास। अभी हम लोग इसको आगे चल के सॉल्व करेंगे, बट पहले आप ये चीज़ ध्यान में रख लो कि क्या होता है order of the system. Order of the system is क्या, highest power of S in the denominator of a close loop. And type of a system, what type of a system क्या होता है, ये भी आपको ध्यान में रखना होगा। इसमें भी आपको एक सेम question बना के फॉर्म में आपको एग्जामिनेशन में पूछे सकते हैं, what is order of the system. ये जो स्टेटमेंट मैंने लिखा वो आपको स्टेटमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं। व्हाट इज इज ऐसा question पूछा जा सकता है, it is a type of a system या फिर ऑर्डर ऑफ अ सिस्टम। ठीक है, तो आपको ध्यान में रखना highest power of S in the denominator of a close loop power close loop transfer function, तो क्या होता है order of the system. And type of the system क्या होता है, it is the number of pole present at the Origin of open loop transfer function, correct, G of S into H of S of a system. क्या होता है, number of poles, number of poles present in the origin of a open loop transfer function. यहाँ पे क्लोज लूप है ऑर्डर ऑफ द सिस्टम के लिए और टाइप ऑफ अ सिस्टम के लिए नंबर ऑफ पोल्स कितने थे, okay, numerator that means numerator में क्या रहता है जीरोस और डिनोमिनेटर में रहते हैं पोल्स, ठीक है। तो type of a system is the number of poles present at the origin of a open loop transfer function G of S into H of S of a system, okay. तो अभी हम इसको इरेज करते हैं, आप आई होप आपको ये समझ में आएगा। अभी हमारे पास क्या है ट्रांसफर फंक्शन के बारे, ठीक है। अभी हम लोग इसको क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन में हम लोग निकालते हैं, ठीक है। इसे एक सिंपली एक निकाल सकते हैं, the highest power of characteristic equation निकालेंगे, that means one of one plus G of S into one plus G of S into H of S. H of S कितना हो जाएगा, वन है, क्योंकि यूनिटी फीडबैक सिस्टम है, क्योंकि ये फीडबैक एलिमेंट है, which will be equals to zero. ये हमारे पास ऑर्डर, ये क्या हमें देगा, it will give us the order of the system, okay. तो हमारे पास जो इक्वेशन है वो है G of S is equals to K upon S square in bracket one plus T S, correct. तो हमारे पास यूनिटी फीडबैक के लिए H of S equals to one है, ये अभी हमने देखा। तो C of S upon R of S क्या हो जाएगा हमारे पास, जी ऑफ एस मैंने अभी आपको बताया था एक कंप्लीट ट्रांसफर, एक कंप्लीट ट्रांसफर फंक्शन के लिए, क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन के लिए one plus G of S into H of S, okay. तो अब हम सारी वैल्यूज पुट कर देंगे, ये जो जी ऑफ एस में वैल्यूज पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा यहाँ पे, ठीक है, K upon S square plus one plus T S upon one plus K upon, ये सारी एज इट इज आ जाएगा, upon S square plus into one plus T S, okay, into one, ठीक है, into one that means H of S, ये H of S values one, कुछ नहीं किया मैंने अभी, ये जो वैल्यूज थी कि जी ऑफ एस की ये सारी यहाँ पे पुट कर दी, ठीक है, जी ऑफ एस में यहाँ पे यहाँ पे लिख दिया वन, ओके। तो हमारे पास इसका फाइनल इक्वेशन आता है, ठीक है, one plus G of S into H of S का जो इक्वेशन आएगा इसको कंप्लीट सॉल्व करने के बाद में, ठीक है, ये हमारे पास आएगा S square plus S cube T plus K. Okay, ये हमारे पास आ गया। तो हमारे पास जो इसका ऑर्डर ऑफ द सिस्टम क्या होगा, ओके थ्री, क्योंकि हमारे पास हाईएस्ट पावर ऑफ एस है यहाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो highest power of S we have a three, that means the order of the system will be three. ये तो हमारे पास आ गया। अभी हमें टाइप निकालना है। Okay, and the type of the system is obtained from the open loop transfer function, that means हमें G of S into H of S ही निकालना है, ठीक है, G of S into H of S का। तो इसका हमारे पास क्या वैल्यू था, ओके ये था correct, S square in bracket one plus T S, that means हमारे पास type of the system will be two. Okay, तो ऑर्डर हमारे पास आ गया, टाइप आ गया हमारे पास टू, तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा option B three and two. Okay, I hope आपको समझ में आएगा। देखिए मैंने आपको क्या किया, सारी चीज़ें मैं आपको एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूँ। One plus G of S into H of S की वैल्यूज निकाली, G of S into H of S ये होता है ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन, ठीक है। तो टाइप ऑफ द सिस्टम निकालने के लिए ध्यान में रखना होगा, it is the highest power जो भी रहता है type of system, it is the number of poles present in the origin of open loop. Number of poles देखना है यहाँ पे कितना है, एस स्क्वायर, इसका हाईएस्ट पावर कितना है टू, ठीक है, दैट मीन्स टू, और इसका ऑर्डर रहेगा थ्री। जो क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन है ये है हमारा one plus G of S into H of S, तो इसका जो हाईएस्ट पावर है वो आया एस क्यूब, इसका इस पे आया थ्री, ठीक है, तो that means three and two will be correct answer, that means option B will be correct answer. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था बेसिकली ये, अगर आपको नहीं समझाएगा तो आप इसको प्लीज़ रिपीट करके एक बार रिवाइज करके देख सकते हो। ओके, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अभी मैंने आपको बताया था if a control system is represented by G of S transfer function is equal to one upon T S, then it is a type zero first order system. इसका टाइप और आपको ऑर्डर निकालना होगा, ठीक है। तो ये क्या है, ये type one first order system है, ठीक है। हाईएस्ट पावर ऑफ एस कितना है हमारे पास, वन है, ठीक है। और हमें इसका टाइप निकालना था हम, तो हमने कैसे, number of poles present is the origin of open loop system, वो भी वन है। सो हमारे पास इसका करेक्ट आंसर है option B, type one first order system. Let's move to the next question. Before we begin हम लोग इसका एक कुछ थ्योरी देख लेते हैं, order in the type of a system, ठीक है। Consider a system defined by a transfer function T of S, that means C of S output by input C of S upon R of S, ठीक है। ये एक इक्वेशन है, एक सिस्टम है हमारे पास। तो order of the system is n which is defined by the highest power of S in the denominator. मैंने अभी आपको बताया था what is order, highest power of S, that means ये जो एन है ये होगा हमारा हाईएस्ट पावर। तो आप एग्जाम्पल पे आप देख सकते हो, मैं आपके क्लैरिफिकेशन के लिए ये सारी चीज़ें इंक्लूड कर रहा हूँ। C of S upon R of S equal to हो जाएगा C of S that means output, ये आर ऑफ एस ये हमारा इनपुट है। ये अगर five upon one plus five upon one plus four S है, that means highest power of n कितना है यहाँ पे वन है, तो ये हो गया हमारा फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम। एक सेकंड ऑर्डर सिस्टम है हमारे पास C of S upon R of S, ठीक है। तो इसका जो हाईएस्ट पावर कितना है ये टू, दैट मीन्स कितना हो गया इसका ऑर्डर कितना हो गया टू। फोर्थ ऑर्डर सिस्टम है, हाईएस्ट पावर हमारे पास फोर है, ये that means it is a fourth order system. ध्यान से देखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए, क्योंकि इस तरीके से आपको order and the type of system ये पूछा जा सकता है। GATE में भी इससे एक question हंड्रेड परसेंट वो कंपलसरीली पूछते हैं। Okay, and next will see the system type number. Okay, it is defined as the number of a poles at the origin of a open loop transfer function. अभी हमने क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन देखा था ऑर्डर के लिए, यहाँ पे टाइप ऑफ सिस्टम के लिए क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन का सिग्निफिकेंस है, that means G of S into H of S. Okay, ये सिर्फ इतना। Consider open loop transfer function as a system as a given as, ये एक सिस्टम गिवन है हमारे पास, तो system has a type C, ठीक है, एस का पावर जो भी रहेगा, and has a order of n plus one plus one हमें इसका ऑर्डर रहेगा, ठीक है, that means n plus C. तो हमारे पास अगर एग्जांपल में देखते हैं आप, G of S into H of S equals to upon fifty upon S plus one into S plus four, तो सिस्टम का जो टाइप हो जाएगा वो होगा zero, highest power of S zero. और अगर G of S into H of S, ये नेक्स्ट एग्जाम्पल है, ये ऐसा कुछ इस तरीके से सिस्टम का जो टाइप रहेगा वो रहेगा टू। यहाँ पे आप देख सकते हो नंबर ऑफ पोल्स, यहाँ पे देखते हैं number of poles at the origin. Okay, ये इसका सिस्टम का टाइप हो गया type two system. Okay, next question है, अभी हमने ये क्वेश्चन देखा था, इसका करेक्ट आंसर था option B, type one and first order system, same same question है, ठीक है। Will see the question from the GATE 2005, it is very important question. Question में क्या पूछा गया है, मैं the system with a zero initial condition has a close loop transfer function T of S is equals to S square plus four upon S in bracket S plus one into S plus four. The system has a output at a the system output is a zero at a frequency. जो सिस्टम का जो आउटपुट रहेगा वो जीरो रहेगा कौन सी फ्रीक्वेंसी पे, ये हमारे पास फ्रीक्वेंसीज गिवन है, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या कहते हैं, ये जो T of S transfer close loop transfer function है हमारे पास, जो एस में है हम लोग सारे वैल्यूज में S is equal to J omega हम लोग सब्सटीट्यूट कर देते हैं, करेक्ट, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, T of S is equal to we will get S square में जे ओमेगा करना है हमें substitute, J omega square plus four upon J omega plus one J omega plus four, correct. तो इसका वैल्यू हो जाएगा। और for a zero output that means हमारे पास न्यूमरेटर कितना होना चाहिए, जीरो, ठीक है, फॉर जीरो आउटपुट। ओके, J omega square plus four which will be equals to zero. That means numerator should be zero. Zero output करना है ना हमें, क्योंकि हमें पूछा गया है system output is zero at a frequency of, ठीक है, तो ये हो गया zero. That means J omega square कितना होता है, omega square minus of the J square क्या होता है, माइनस वन से माइनस वन से मल्टीप्लाई करेगा, omega square is equals to minus four, minus से minus cancel, omega will be equals to two. Okay, that means हमारे पास जो omega that means natural frequency है वो आई radians, two radians per second. Option C will be correct answer in this case. काफ़ी सिंपल सा था, इसमें जो भी हमने ट्रांसफर फंक्शन गिवन था इसमें वैल्यूज पुट कर दी जे ओमेगा की, ठीक है, S is equals to J omega, और यहाँ पे आउटपुट जीरो करना है हमें एक फ्रीक्वेंसी पे, तो हमें इसका जो न्यूमरेटर है वो हमने जीरो एज्यूम कर लिया, तो हमारे पास ओमेगा का वैल्यू आया टू रेडियन पर सेकंड, ठीक है। अगर आपको एग्जामिनेशन में कुछ इस तरीके से पूछते हैं रेडियन टू डिग्री कन्वर्जन, तो आपको ये ध्यान में रखना होगा। अगर रेडियन में गिवन है ठीक है, अभी यहाँ पे टू रेडियन पर सेकंड गिवन है, ठीक है, इसको आपको डिग्रीज में कन्वर्ट करना है तो वन एटी बाय पाई से मल्टीप्लाई करना है। अगर डिग्री टू रेडियन करना है तो पाई बाय वन एटी इससे उल्टा आपको मल्टीप्लाई करना है, ध्यान में रखिएगा। इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। काफ़ी मेहनत से मैंने आपके लिए सेशन बनाया, आई होप आपको ये सारी छोटी से छोटी चीज़ें क्लियर हो रही होंगी, ठीक है। आपको सेशन प्लीज़ सब समझ में आ रहा होगा तो प्लीज़ मुझे इस सेशन को लाइक करें, सो that मैं समझ मुझे समझ में आएगा कि आपको ये सेशन समझ में आया। ओके, कोई दिक्कत आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके चलेगा, ठीक है। Will see the next question. In this case, a unity feedback second order system is characteristics by the open loop transfer function S equals to 1 upon S in bracket Js plus B, where J is the moment of inertia, B is the damping constant, K is the system gain. Okay, the transient response specification which is not affected by the system gain variation. यहाँ पे हमें क्या क्वेश्चन में पूछा गया है, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो भी ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स है जो अफेक्ट नहीं होगा गेन सिस्टम गेन वेरिएशन से, वो कौन सा इसमें से टर्म है, ठीक है, ये आपको बताना है। ओके, सबसे पहले हम लोग इसका मीनिंग देख लेते हैं। Open loop transfer function we have a characteristic equation as a J S square. इसका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन काफ़ी निकालना सिंपल है, निकालेंगे J S square plus B S plus K, correct, is equals to zero. अगर हम लोग इसको कंपेयर करते हैं S square plus twice zeta omega N S plus omega N square से अगर हम लोग कंपेयर करते हैं तो हमारे पास ओमेगा का वैल्यू आएगा, ओमेगा एन का वो आएगा हमारा अंडर रूट ऑफ के, ओमेगा का ओमेगा एन का वैल्यू आएगा हमारे पास अंडर रूट ऑफ के, ठीक है। और हमारे पास twice of zeta omega N S, omega N की वैल्यू क्या है, बी है, is equals to B, correct. मैं आपको फिर से एक बार लिख देता हूँ यहाँ पे ठीक है, twice of zeta omega N का वैल्यू है हमारे पास बी, अगर हम लोग यहाँ पे कंपेयर करते तो, ठीक है। तो दैट मीन्स हमारा क्या हो जाएगा, जीटा क्या हो जाएगा, डैम्पिंग फैक्टर क्या हो जाएगा, B upon twice of omega N, ठीक है। ओमेगा एन का वैल्यू क्या है, अंडर रूट ऑफ के, ठीक है। That means zeta will be equals to B upon twice of under root of K, okay. और आपको पता है जो सेटलिंग टाइम रहता है, it is T S is inversely proportional to one upon omega zeta omega N, ठीक है। That means zeta omega N का वैल्यू कितना है हमारे पास, one by B. That means क्या होगा, the transient response specification which is not affected by the system gain variation is settling time, ठीक है। सेटलिंग टाइम इसमें से वेरी नहीं होगा। आई होप आपको इस क्वेश्चन समझ में आया होगा। अभी हम लोग देखते हैं standard form of transfer function G of S, ठीक है, जो हम लोग कुछ इस तरीके से लिखते हैं, G of S equals to C of S upon R of S equals to K upon T S, okay. तो ये जो के हो गया हमारे पास, ये हो गया डीसी गेन, इसको हम लोग कहते हैं डीसी गेन। ये ओमेगा एन से कंफ्यूज ना करिएगा करिएगा उसको, ठीक है। जो टी रहता है ये रहता है time constant of a system. The time constant is a measure of how quickly first order system respond to a unit step input, and the DC gain of a system is the ratio between the input signal and the steady state output of the steady state value output, ठीक है। The first order system has a only one pole at one by T. First order system का सिर्फ एक पोल रहेगा, वो रहेगा वन बाय टी पे, ठीक है। इससे पहले मैं एक बार ये क्वेश्चन फिर से आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास सेटलिंग टाइम का जो फॉर्मूला रहता है वो रहता है T S is equals to one upon four into one upon zeta omega N. तो हमारे पास जो वैल्यूज आई थी हमारे, T S is directly proportional to one upon B, जो हमारे पास ओमेगा एन का जीटा का वैल्यू था B upon twice of under root of K into under root of K. तो under root of K into K cancel हो जाएगा, तो टू बाई बी ये टू पर चला जाएगा। That means T S is directly proportional to two by P, okay. So it is independent of settling time, okay. इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। ये अभी हमने देखा। We'll see the next question as a unity feedback system with uh, open loop transfer function of 20 upon s in bracket s plus 5 is excited by a unit step input. How much time will be required for the response to settle within a 2% of the final desired value? मैंने अभी आपको बताया था एक यूनिट स्टेप रिस्पॉन्स है एक सिस्टम में हमने दिया, यहाँ पे कुछ डैम्पिंग प्रोवाइड है जो भी हम लोग जीटा से प्रोवाइड करते हैं कुछ इस तरीके से। तो एक टू परसेंट बैंड में ये सेटल होने के लिए कितना टाइम लगेगा ये हम निकालें। टू परसेंट ये बैंड का वैल्यू क्या हो गया ये मैं आपको बताता हूँ। एक सिस्टम है, ये स्टेबल सिस्टम है, यहाँ पे स्टेबल इनपुट है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो विथ रिस्पेक्ट टू टाइम ये जो सिग्नल हमने प्रोवाइड किया, ठीक है, एट अ एम्पलीट्यूड ऑफ 1 और 2 समथिंग लाइक दैट, ठीक है। ये स्टेबल है, बट इन दिस केस ये ऐसा कुछ वेरी हो रहा है, ठीक है। ये वेरी के कौन से बैंड में हो रहा है, कुछ एक डिजायर्ड वैल्यू से डिविएट कर रहा है, दैट मीन्स ये 1.02 हो रहा है या फिर 1.98 हो रहा है, ठीक है। इसी को हम लोग कहते हैं डेविएशन, जो कि हम लोग देखते हैं वेरिएशन होने के लिए, जो भी वेरिएशन होता है उसको हम लोग मेजर करते हैं, टॉलरेंस भी हम लोग जिसको कह सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन में पूछा गया how much time will be required for response to settle within a 2% of the final desired value, okay. तो इसके लिए आपको एक टी ऑफ एस का फॉर्मूला ध्यान में रखना होगा सेटलिंग टाइम का, which is equal to T of S equal to 4 into one upon zeta omega N, okay. ये तो हो गया हमारा फॉर्मूला, और हम लोग लिखते हैं 1 प्लस जी ऑफ एस, ठीक है, एच ऑफ एस 1 ही हो जाएगा, which will be equal to 0। 1 plus G of S का वैल्यू है 20 upon S upon S plus 5 is equal to 0, that means S square plus 5s plus 20 will be equals to 0। तो twice of zeta omega n s को अगर हम लोग कंपेयर करते हैं, ये हो गया twice of zeta omega n s, तो हमारे पास ओमेगा का वैल्यू आ जाएगा under root of 20, okay. Omega n का वैल्यू आ गया हमारे पास under root of 20, okay, and then twice of zeta omega n which will be equals to 5। तो हमारे पास जो ओमेगा एन का और twice of zeta omega n S का वैल्यू हमारे पास निकाल लिया। अभी हम लोग सेटलिंग टाइम निकालते हैं, तो इस फॉर्मूला में अगर हम लोग वैल्यू पुट करते हैं तो 4 upon zeta omega N S का वैल्यू कितना है 2.5, क्योंकि ओमेगा एन कितना हो जाएगा हमारा, ठीक है, 5 by 2, okay, as simple as that. तो five four upon two point five, तो we will get 1.6। That means ये जो रिस्पॉन्स है हमारा इसको सेटल होने के लिए लगेगा 1.6 सेकंड्स, ठीक है। तो आई होप आपको इस सेशन में ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, ठीक है। Option B will be correct answer in this case. We'll see the next question. Given the transfer function g of s equals to 121 upon s square plus 16s plus 121 of a system, which of the following characteristics does it have? ये हमें सिस्टम जो गिवन है ये ओवर डैम्प्ड है, अंडर डैम्प्ड है, क्रिटिकली डैम्प्ड है या फिर अंडर डैम्प्ड है, और इसका सेटलिंग टाइम क्या है ये हमें क्वेश्चन में पूछा गया है, ठीक है। यूपीएससी आईएएस प्रीलिम्स 2009 का क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके, ठीक है। अभी मैं बताता हूँ जो हमें हमारे पास गिवन इक्वेशन है जी ऑफ एस, उसको पहले हम लोग लिख लेते हैं, which is equals to 121 upon S square plus 16s plus 121। अभी हमें इसका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिखना है, ठीक है। तो हम लोग कैसा लिखेंगे, S square plus 16s plus 121 is equals to 0। इसको मैंने आपको बताया था कंपेयर करना है हमें एक इक्वेशन के साथ में, ठीक है, सो दैट आपको बाकी वैल्यूज मिल सके। इसको हम लोग कंपेयर करते हैं S square plus twice of zeta omega n S plus omega n square is equals to zero. तो ठीक है, ये सिक्सटीन एस ये एक टर्म हो गया मिडिल, और जो वन ट्वेंटी वन है ये ओमेगा ओमेगा एन स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो दैट मीन्स हमारे पास ओमेगा एन स्क्वायर क्या है, वन ट्वेंटी वन, तो ओमेगा एन कितना हो जाएगा ग्यारह, क्योंकि वन ट्वेंटी वन किसका स्क्वायर है, इलेवन का। ये रेडियन पर सेकंड में हम लोग नेचुरल फ्रीक्वेंसी लिखते हैं, ठीक है, ओमेगा एन। ये अभी हमारे पास वैल्यू होगी, और अभी हम लोग निकालते हैं जीटा का वैल्यू, ये हो गया हमारा zeta, twice of zeta omega n S is equals to sixteen S, ये एस से एस कैंसिल हो जाएगा, ओमेगा एन का वैल्यू कितना है हमारे पास eleven, okay, that means sixteen upon two into eleven, eight is to eleven, ये हमारे पास जीटा का वैल्यू हो गया, ठीक है। तो आपको एक मैं बता दूं मैथमेटिकली, फ्रैक्शन वन बाय इलेवन क्या होता है, point nine zero is equals to point nine zero nine, ठीक है। तो एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू अप्रॉक्सीमेटली आएगा इसका, ठीक है। तो हम लोग इसको निकालते हैं एट बाय इलेवन को पॉइंट सेवन टू सेवन, ठीक है। ये हो गया हमारे पास जीटा का वैल्यू, ठीक है, दैट मीन्स डैम्पिंग रेशियो। अभी मैं आपको बता दूं, अगर डैम्पिंग रेशियो आपका लेस लेस देन वन है, ठीक है, तो वो सिस्टम होता है अंडर डैम्प्ड, ठीक है। This damping ratio zeta is less than one, that means वो सिस्टम है अंडर डैम्प्ड, ओके। ये तो हमारे पास आ गया अंडर डैम्प्ड। यहाँ पे दो ऑप्शन में अभी हमें सेटलिंग टाइम निकालना है, ठीक है। तो सेटलिंग टाइम हम कैसे निकालते हैं, मैंने यहाँ पे बताया था T S is equals to four upon zeta omega n is equals to four upon zeta का वैल्यू हमारे पास आ गया point seven two seven, zero point seven two seven into omega n eleven, ठीक है। इसको आप लोग अगर निकालते हैं तो you will get approximate point five second, ठीक है, जीरो पॉइंट फाइव सेकंड में आपको हाईलाइट करके रख देता हूँ, ठीक है, point five second will be और सेटलिंग टाइम, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड ऑप्शन में, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, this system will be under damped and the settling time will be point five seconds, ठीक है। अभी मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड्स में कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ध्यान से दे कॉन्सेंट्रेशन से ये सेशन को देखिएगा, ठीक है। मैं आपको बताऊँ ओवर डैम्पिंग क्या होता है, अंडर डैम्पिंग, क्रिटिकली डैम्प्ड, और ये सारी चीज़ें विद रिस्पेक्ट टू जीटा, ये टाइम रिस्पॉन्स हम लोग सब चीज़ें देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या करें, delay time is the time required for the response to reach dash of the final value in the first attempt, ठीक है। डिले टाइम क्या होता है यह हमें यहाँ पे पूछा गया है, कितना परसेंट पे रिच होने पे वो हमारा फर्स्ट अटेम्प्ट पे उसको हम लोग कहते हैं डिले टाइम। तो याद ध्यान में रखिएगा, delay time is the time required for the response to reach fifty percent of the final value. ये क्वेश्चन ऐसा एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अभी मैं आपको यहाँ पे ग्राफ भी बता देता हूँ, एक इमेज से बता देता हूँ, ठीक है। ये अभी मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि हम ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने वाले हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा डिले टाइम, यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो हमारा रिस्पॉन्स है फ्रॉम जीरो टू वन, ये पॉइंट फाइव है यहाँ पे। तो जो हमारा response half of its value तक पहुंचने के लिए कितना टाइम लगता है, इसी को हम लोग कहते हैं डिले टाइम, टीडी। यहाँ पे पॉइंट फाइव तक पहुंचने के लिए ये जो टाइम है ये हमारा टीडी, डिले टाइम, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फिफ्टी परसेंट। अभी हम लोग वेरियस टाइम डोमेन स्पेसिफिकेशंस देखने वाला है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। ये कंट्रोल सिस्टम में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी से रिलेटेड आपके फंडामेंटल्स क्लियर होंगे। ओके, अभी हम लोग पहला देखते हैं कौन से कौन से टाइम रहते हैं इसमें। डिले टाइम, ये हो गया हमारा डिले टाइम, ठीक है। सेकंड है राइस टाइम, यहाँ पे हो गया rise time, okay. Peak overshoot, ये हो गया MP, maximum peak overshoot. Peak time, this is the peak time, okay. और नेक्स्ट टाइम हमारा सेटलिंग टाइम, ये हो गया हमारा सेटलिंग टाइम। अभी हम वन बाय वन इसका मीनिंग देखते हैं और इसके डेफिनेशंस देखते हैं। We'll see what is delay time. It is the time required for the response to reach 50% of the final value in the first attempt. First attempt में 50% वैल्यू पहुंचने के लिए कितना टाइम लगता है उसी को हम लोग कहते हैं डिले टाइम, टीडी जिसको हम लोग कहते हैं। ओके, इसका वैल्यू हो जाएगा 50%, इसका वैल्यू है 50%, ध्यान में रखिएगा। यहाँ से रिस्पॉन्स यहाँ तक पहुंचने के लिए हमें कितना टाइम लग रहा है, जितना उसको टाइम लगता है 50% अचीव करने के लिए, उसी को हम लोग कहते हैं डिले टाइम। नेक्स्ट टाइम आता है हमारा राइस टाइम, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। बता दो rise time, the rise time is the time required for the response to rise from 10% to 90% of its value for the over damped system. अगर जीटा के वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो उस केस में 10% टू 90% पहुंचने के लिए जो राइस टाइम हम लोग कहते हैं उसी को हम लोग कहते हैं राइस टाइम, ठीक है। जो टाइम लगता है उसी को हम लोग कहते हैं राइस टाइम, यहाँ आप देख सकते हो T R. Okay, it is approximately nothing but near to 90% या फिर हम लोग कह सकते हैं 100% है, ठीक है। बट अभी यहाँ पे अंडर डैम्प सिस्टम के लिए यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा rise time. 5% to 95% पहुंचने के लिए क्रिटिकली अनडैम्ड सिस्टम के लिए, या फिर अगर आपको ऐसा है for under damped system 0 to 100% पहुंचने के लिए, दैट मीन्स ये फाइनल वैल्यू अचीव करने के लिए जो टाइम लगता है उसी को हम लोग कहते हैं rise time. Okay, next time आता है हमारा पीक ओवरशूट। ओके, ये काफ़ी ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है। The maximum overshoot is the maximum peak value of the response measured from unity. It is therefore the largest error between the input and output during the transient period. यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। ये डेफिनेशन ही हमें क्लियर कर दिया। और मैंने इसके पहले भी आपको मैक्सिमम पीक ओवरशूट कैसा होता है, ये it is inversely proportional zeta damping factor. जितना डैम्पिंग हमारा ज़्यादा रहेगा उतना मैक्सिमम पीक ओवरशूट कम रहेगा, ठीक है। अगर क्रिटिकली डैम्प्ड है तो कुछ इस तरीके से आपका रिस्पॉन्स मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा टर्म आता है वो है पीक टाइम।
It is a peak time. The peak time is the time required for the response to reach the maximum peak of the overshoot. Okay, यहाँ तक पहुंचने के लिए, जो पीक टाइम पे पहुंचने के लिए, पीक पे पहुंचने के लिए कितना टाइम लग रहा है उसी को हम लोग कहते हैं पीक टाइम, ठीक है, as simple as that. Next आता है हमारा settling time. Settling time, it is the time required for the response curve to reach and stay within a specified percentage of the final value. Generally वो रहता है टू टू फाइव परसेंट, ठीक है। इसी को हम लोग कहते हैं सेटलिंग टाइम। मैंने अभी आपको बताया ये रिस्पॉन्स ऐसे शुरू हुआ, डैम्पिंग आया कुछ इस तरीके से, ये टू टू फाइव परसेंट के इसमें आने के लिए अगर एक ग्राफ ऐसा ही कंटिन्यू होता है, ठीक है, तो ये मैक्सिमम एक टॉलरेबल लिमिट में रहने के लिए जो भी हमें टाइम लगता है पहुंचने के लिए, यहाँ तक पहुंचने के लिए, उसी को हम लोग कहते हैं सेटलिंग टाइम। देखिए यहाँ से आप कर्व को अगर नोटिस कर रहे होंगे, ठीक है, ये यहाँ से शुरू हुआ कर्व, हमने कुछ इनिशियल सिग्नल वन दिया, डैम्पिंग है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ से ये सेटल होना शुरू किया, ठीक है। ये आप देख सकते हैं ये जो ये बैंड है यहाँ पे पॉइंट फाइव परसेंट, ये कौन सा है, जीरो पॉइंट फाइव और जीरो पॉइंट टू वैल्यूज क्या है, that means these are the one five percent two percent, ये टॉलरेंस है जो भी हमारा इनपुट सिग्नल है, ठीक है, इस बैंड में ही ये चल रहा है, ठीक है, कंटिन्यू हो रहा है। मैंने भी आपको बताया था ये ऐसे ही कंटिन्यू रहेगा, ये भी बैंड इतना ही परसेंटेज रहेगा। इसी को हम लोग कहते हैं सेटलिंग टाइम। यहाँ तक पहुंचने के लिए जो टाइम लग रहा है हमें, इसी को कह रहे हैं हम लोग सेटलिंग टाइम, कितना टाइम में सेटल हो रहा है, ठीक है। ओके, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। We'll see the next question. Rise time is the time required for the response to reach dash of its final value in the first attempt. सबसे हाईएस्ट वैल्यू कितना है हमारे पास, 90% है, तो आप इसको सिलेक्ट करके आ जाओ, option D will be correct answer in this case. अभी आप ग्राफ में देख सकते हो राइज टाइम 90% पे आने के लिए। Okay, the next question is overall transfer function C of S upon R of S of the system is shown in the figure below is, ठीक है, इसका ट्रांसफर फंक्शन हमें निकालना है, ये हमारे पास गिवन है, एमपीएससी मेन 2019 का ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपने मेरे जो भी मैंने चार सेशंस लिए थे एमपीएससी 2019 के जो मेंस एग्जामिनेशन के पेपर से, ठीक है, काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस उन्होंने सिलेक्ट किए थे वहाँ पे। अगर आपने नहीं देखे होंगे तो यहाँ पे आई बटन पे प्लेलिस्ट आपको मैं प्रोवाइड करा दूंगा, या फिर आप चैनल पे जाके प्लेलिस्ट देख सकते हैं एमपीएससी के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है, आप उसको जाके देखिएगा, ठीक है। अभी हमें इसका ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन निकालना है C of S by R of S, जो भी यहाँ पे सिस्टम गिवन है हमें, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। आपके सिंप्लीफिकेशन के लिए मैं यहाँ पे लेके आया हूँ, ठीक है। ट्रांसफर फंक्शन क्या होता है हमारा, which is equals to C of S upon R of S is equals to G of S upon one plus G of S into H of S. Okay, अभी हम लोग ब्लॉक बाय ब्लॉक इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ठीक है। ये क्लोज लूप में है, ठीक है, ये एक क्लोज पाथ में, ठीक है, एक फीडबैक पाथ भी है यहाँ पे और एक फंक्शन भी है, ट्रांसफर फंक्शन। तो अभी हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। इसे सॉल्व करने के लिए कैसा करना पड़ेगा हमें, इस ब्लॉक को हमारे पास इसका फाइनल आंसर आ जाएगा जी टू, ये ट्रांसफर फंक्शन हो गया अपॉन ये फीडबैक हो गया इसका वन प्लस, ठीक है, यही फॉर्मूले से आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, one plus G two into H one, ठीक है। तो दैट मीन्स हमने ये कंप्लीट ब्लॉक यहाँ पे ऐसा रिड्यूस कर दिया और इसके सीरीज में जो है ये है जी वन ट्रांसफर फंक्शन। तो जो आपको ध्यान में रखना होगा जो सीरीज में है ये डायरेक्टली मल्टीप्लाई हो जाता है, तो आप इसको कैसे सिंप्लीफाई करोगे, ये कुछ इस तरीके से सिंप्लीफाई होगा, G one into G two upon one plus G two into H one, okay. अभी यहाँ पे अगर देख सकते हो तो ये हमने, मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ सो that आपको आसानी से समझ में आए। ये जो कंप्लीट सिस्टम है हमने ये फाइनल सिस्टम बना लिया। अभी हमारे पास फीडबैक भी, फीडबैक पाथ क्या है, ऊपर एच टू है, ठीक है, दैट मीन्स ये यहाँ पे ऐसा कुछ एच टू है हमारा, I hope आप इसको ग्रास्प कर पा रहे होंगे, ठीक है, ये हमारा आउटपुट हो गया, ठीक है। अभी हम लोग इसी को, ये हो गया हमारा जी ऑफ एस अभी, ठीक है, ये कंप्लीट ब्लॉक जो हो गया ये हो गया हमारा जी ऑफ एस, इसी को इस फॉर्मूला में आपको पुट करना है, ये हो गया एच टू, ये एच ऑफ एस की जगह ये जो फीडबैक पाथ है, ठीक है। आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा, ठीक है। मैं यहाँ पे कलर कर चेंज करके आपको बता देता हूँ। Oh, let's take black, okay, blue. G one into G two upon ये कंप्लीट जी ऑफ एस है upon one plus G two into H one upon one plus ये G of S G one into G two upon one plus G two in G two into H one plus into H two. ये यहाँ पे एच ऑफ एस को हम लोग डायरेक्ट मल्टीप्लाई करेंगे, ये जो भी हमारा फंक्शन है एच टू, इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो ये जो बेस वैल्यूज है कट जाएंगे, इसको आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करेगा, ठीक है। In this case you will get a final output as a G one G two upon one plus G two H one, okay, plus G one into G two, ये भी मल्टीप्लाई हो जाएगा इसके साथ में, और ये यहाँ से इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया इंटू एच टू, ये अभी हमारा आ गया फाइनल आंसर, ओके। तो अभी हम लोग इसका करेक्ट आंसर देखते हैं। यहाँ पे ऑप्शन सी में ये हमारा ट्रांसफर फंक्शन आ गया, इस ब्लॉक को हमने इसको रिड्यूस करके, ठीक है। काफ़ी सिंपल था, पहले हमने इस ब्लॉक को रिड्यूस किया, ठीक है, ये जो फीडबैक पाथ था क्लोज लूप था इसमें रिड्यूस किया, इसको हमने मल्टीप्लाई किया, सीरीज में थे, देन हमने ये कंप्लीट एक सॉल्व किया, इससे हमारा ये आंसर आ गया, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलते हैं, स्पेसिफिकली मेंस एग्जामिनेशन में, ठीक है। We'll see the next question. What will be the value of zeta for the following pole location in S plane shown, S plane shown in the following figure? Okay, आप यहाँ पे देख सकते हो जो पोल्स है ये है इमेजिनरी एक्सिस पे, ठीक है, जे ओमेगा एक्सिस पे। दैट मीन्स ये क्या हुआ, जीटा का जो वैल्यू हुआ वो हुआ zero. Zeta will be zero in this case, that means the system will have will be under damped system. अभी मैं आपको सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगा वन बाय वन, ध्यान में रखिएगा। देखिए, what is poles zero and pole zero plot. What is poles? The value of S for which the transfer function magnitude G of S becomes infinite after substitution the denominator of the system are called as the poles of the transfer function. The value, जो भी S की वैल्यूज होते हैं जिसमें ट्रांसफर फंक्शन का मैग्नीट्यूड जो है जी ऑफ एस वो इनफाइनाइट हो जाता है जब भी हम लोग सब्सटीट्यूट करते हैं डिनोमिनेटर में, इसी को हम लोग कहते हैं poles of a transfer function. Zeros हम लोग किसको कहते हैं? The value of S for which the transfer function magnitude g of s becomes zero, ध्यान में रखिएगा यहाँ पे जीरो या फिर इनफाइनाइट है, after substitution in the numerator of the system, it is called as a zero of a transfer function. And pole zero plot क्या होता है? ये होता है एक diagram obtained by locating all poles and zeros of the transfer function in a S plane, it is called as a pole zero plot. ठीक है, अभी मैं बता देता हूँ जो एस प्लेन में यानी कि दो एक्सिस रहते हैं। ठीक है, let me change the colour so that S plane में दो एक्सिस रहते हैं। ठीक है, फर्स्ट रहता है रियल और दूसरा रहता है इमेजिनरी। ओके, और आपको पता है एस क्या होता है? S is equals to sigma plus J omega. ये ग्रीक अल्फाबेट है सिग्मा, इसको हम लोग कहते हैं। ठीक है, S is equals to sigma plus J omega, ये हो गया हमारा इमेजिनरी पार्ट, ये हो गया हमारा रियल पार्ट। और एक्स एक्सिस पे जो है वो रियल रहता है, ये एक्स एक्सिस पे रहता है, और इमेजिनरी पार्ट जो रहता है वो रहता है वाई एक्सिस पे। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। अभी हम लोग देखते हैं effect of varying zeta in the step response. Okay, काफी अच्छे से पढ़ते हैं। अगर हमारा जीटा का जो वैल्यू है डैम्पिंग फैक्टर, ठीक है, मैंने आपको बताया था, इस पे ध्यान दीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मैं अभी भी बता रहा हूँ आपको, ये काफी इंपॉर्टेंट है चीज़ें, ये समझना आपको कंप्लीट कंट्रोल सिस्टम के जो भी छोटे छोटे पॉइंट्स है ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगी। ठीक है, अभी अगर हमारा जीटा का वैल्यू लाई कर रहा है between zero to one, okay, zero to one, zeta less than greater than zero less than one, तो ये सिस्टम है हमारा अंडर डैम्प्ड सिस्टम। ठीक है, कुछ इस तरीके से पोल लोकेशन होंगे यहाँ पे हमारे, तो आप देख सकते हो अंडर डैम्प्ड सिस्टम है। तो हमने यहाँ पे सिस्टम रिस्पॉन्स आप कुछ इस तरीके से रहेगा, एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में ये स्टेबल हो जाएगा। अगर जीटा का वैल्यू हमारा वन है, ठीक है, तो इस केस में क्या होगा, ये हमारा क्रिटिकली डैम्प्ड हम लोग इसको कहते हैं। ठीक है, इन दिस केस पोल्स की लोकेशन आप इस एक्स एक्सिस पे देख सकते हो, सिग्मा के एक्सिस पे। ठीक है, S is equals to minus one, और ये रहता है क्रिटिकली डैम्प। आप डैम्पिंग देख सकते हो, रिस्पॉन्स चेक कर सकते हो आप। ठीक है, पहले अनडैम्प्ड था, फिर क्रिटिकली डैम्प्ड है, अभी हम लोग ओवर डैम्प्ड करते हैं। ठीक है, तो आप पोल की लोकेशन देख सकते हो। Okay, that means over damped के लिए कुछ इस तरीके से हमें स्टेप रिस्पॉन्स मिलता है, सी ऑफ टी। ओके, ये तीन यहाँ तक समझ में, under damp that means zeta का वैल्यू रहता है less than one, okay, from zero to less than one. Critically damped means है ये है क्रिटिकली डैम्प्ड, ईटा जीटा का वैल्यू है वन, और over damped that means zeta का वैल्यू ग्रेटर देन वन। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी। अभी हम लोग नेक्स्ट इसका ग्राफ देखते हैं। For zeta is equal to zero, अगर जीटा जीरो है तो पोल की लोकेशन कुछ इमेजिनरी एक्सिस पर रहेंगी, वाई एक्सिस पर रहेंगी, और आपको देख सकते हो रिस्पॉन्स, ठीक है, ये कुछ इस तरीके से कुछ रिस्पॉन्स ही नहीं मिल रहा है हमें यहाँ पे। दैट मीन्स आप देख सकते हो इस केस में आप देख सकते हो अगर जीटा का वैल्यू लेस देन जीरो है और ग्रेटर देन माइनस वन तो आप पोल की लोकेशन आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, और आप रिस्पॉन्स देख सकते हो। ध्यान में रखिएगा अगर पोल, पोल, पोल्स की जो लोकेशन है वो राइट हैंड साइड प्लेन पर रहती है तो पोल का स्टेप का रिस्पॉन्स कुछ इस तरीके से हमें देखने को मिलता है, ओके। और अगर जीटा का वैल्यू माइनस वन है तो पोल लोकेशन आप एक्स एक्सिस पर रहेगा, रियल एक्सिस पे, और रिस्पॉन्स कुछ इस तरीके से रहेगा। और लेस देन माइनस वन है तो अनस्टेबल सिस्टम रहेगा, ठीक है। यहाँ पे इस कंडीशन में आप पोल्स की लोकेशन देख सकते हो और स्टेप रिस्पॉन्स कैसा रहेगा ये भी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। तो चलिए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट question. I hope आपके सारे चीज़ें समझ में आएगा कि क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। जो भी हमने इसका पहले का ग्राफ देखा था, स्टेप रिस्पॉन्स देखे थे और पोल पोल लोकेशन देखे थे, ये क्या है ultimately effect of varying zeta in a step response. That means हम लोग जीटा का वैल्यू अगर हम लोग अंडर डैम्प रखते हैं, जीटा का value less than one greater than one रखते तो हमें स्टेप रिस्पॉन्स कैसे मिलता है, हमें डैम्पिंग किस तरीके से मिलता है, ठीक है। यहाँ पे देखो जीटा का वैल्यू अगर वन है तो क्रिटिकली डैम्प्ड यहाँ पे सिस्टम है हमारे, ओके। कुछ इस तरीके से हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ओके। ये भी आपको ग्राफ्स ध्यान में रखने होंगे। चलिए हम लोग देखते हैं question number nineteen. Okay, will see this question. Time response of the system which is subjected to the unit step response is what. ये हमें टाइम रिस्पॉन्स निकालना है, ओके। ये जो हमारे पास सिस्टम गिवन है तो हम लोग C of S upon R of S लिख लेते हैं यहाँ पे, is equal to two upon S square plus three S plus two, okay. और आपको पता है फॉर यूनिट स्टेप रिस्पॉन्स इसका लैप्लास वैल्यू मैंने बताया था R of S will be equals to one by S, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ठीक है। तो C of S will be equals to two upon S square plus three S plus two into इसी आर ऑफ एस का जो वैल्यू है यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा वन बाय एस। इसको आप स्प्लिट करते हो तो आपको मिलेगा two upon S plus one S plus two into one by S. ये यहाँ पे सारे मल्टीप्लिकेशन में आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ, इसमें कन्फ्यूजन नहीं होना है, ठीक है, नहीं तो आप कमेंट करके बोलोगे मुझे, ठीक है। अगर आप इसको स्प्लिट कर देते हो, इसको आप माइनस टू से मल्टीप्लाई कर देते हो अपॉन S plus one plus, यहाँ पे प्लस का साइन आ गया, upon one upon S plus two plus one by S. यहाँ पे ये सारे मल्टीप्लिकेशन में अभी हमने स्प्लिट किया। ये इक्वेशन आप ऐसे बना सकते हो, ये कंप्लीट मैथमेटिकल इक्वेशन है, ठीक है। इसको हम लोग सॉल्व करते नहीं बैठे। ये अगर हमारे पास वैल्यूज आगे जाती है तो हम लोग उसका अगर लैप्लास ट्रांसफॉर्म ले लेते हैं इस वैल्यूज़ का, ठीक है। मैं यहाँ पे इसको इरेज कर देता हूँ या फिर यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। If you take the Laplace transform, Laplace inverse transform of this thing, okay, इसका, इसका और इसका, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, C of S, Laplace inverse of C of S will be equals to C of t, which will be equals to minus two s plus one है, यहाँ पे one upon s plus two plus one upon s, तो हमारे पास इसका वैल्यू आ जाएगा one minus two e raise to power minus t plus e raise to power minus two t, ठीक है। E raise to power minus two t that means क्या हो जाता है, one upon s plus two minus two e raise to power t that means e raise to power s plus one, और वन बाय एस का क्या लैप्लास ट्रांसफॉर्म इनवर्स हो जाता है, वो होता है वन, ओके। तो ये हमारे पास इसका फाइनल इक्वेशन आ जाएगा, यहाँ पे टू है, ठीक है। तो will get a correct answer as a option C, one two e raise to power minus t plus e raise to power minus two t, okay. Option C will be correct answer in this case. The next question is the impulse response of a linear system is e raised to power minus t for a t greater than 0. The corresponding transfer function is. 2012 का question है, काफ़ी इंपॉर्टेंट question. ट्रांसफर फंक्शन है, अगर आपको इंपल्स रिस्पॉन्स का निकालना है तो सिंपली आप जो हमारे पास impulse response linear system given है उसी को हम लोग लैप्लास ट्रांसफॉर्म निकाल लेते हैं। Laplace transform of E of minus t, तो क्या हो जाएगा वन अपॉन, यहाँ पे माइनस है तो एस प्लस वन हो जाएगा। ये कंप्लीटली लैप्लास का फॉर्मूला है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B will be correct answer in this case, ठीक है। तो ये थे सारे question important on a control system जो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सेशन के लिए मैं आपको question छोड़ के जा रहा हूँ। question है the dash time is the time required for the response to reach the first maximum peak of the overshoot. अगर आपने मेरा सेशन ध्यान से देखा हो तो आपको इसका आंसर जल्दी आ जाएगा। आपको इसका आंसर कमेंट करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है और साथ ही साथ इस ये सेशन आपको कैसे लगा ये भी मुझे आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो I hope आपको इस सेशन समझ में आएगा। आपको हमारा Telegram channel, Telegram electrical engineering MCQs और COACHIFY अंडरस्कोर ऑफिशियल को जाके सब्सक्राइब करना है। ये सेशन को आपके फ्रेंड के साथ में भी शेयर करना है। So till the next time I will see you and have a nice day.